Hey guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस, आज की वीडियो में मैं आपके साथ जशन की हेयर वॉश की वीडियो शेयर करने लगी हूँ। और आज मैंने हेयर वॉश उसे करवाया है Indulekga Shampoo के साथ। पाउच मैंने यूज़ किए हैं जो मार्केट में हमें ईज़िली दो रुपये के मिल जाते हैं। मैंने दो शैम्पू के पाउच यूज़ किए हैं, उसी से मैं आज जशन को हेयर वॉश करवाऊंगी। बहुत ही अच्छा वाला शैम्पू है, ईज़िली आप अपने लोकल मार्केट स्टोर से ये वाला शैम्पू बाय कर सकते हैं। तो गाइज़, सबसे पहले आप इस शैम्पू का छोटा सा रिव्यू देख लीजिए, उसके बाद मैं आपके साथ डेमो शेयर करूंगी। तो गाइज़, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो गाइज़, ये है Indulekha Bhringa anti hair fall cleanser. दो रुपये इसका प्राइस है, दो रुपये का ये एक पाउच है। Five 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 point five M L हमें इसकी क्वांटिटी मिल रही है। लोकल मार्केट स्टोर से ईजिली आप इस शैम्पू को बाई कर सकते हैं। आयुर्वेदिक शैम्पू है, एज अ मेडिसिन आप इस शैम्पू को यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको हेयर फॉल की प्रॉब्लम है तो हफ्ते में दो बार आपको ये वाला शैम्पू यूज़ करना है। अगर आप हफ्ते में दो बार इस शैम्पू का यूज़ करेंगे तो सिर्फ दो से तीन हेयर वॉश में ही आपको इसके बहुत अच्छे वाले रिज़ल्ट देखने को मिलेंगे। 5.5 एम एल हमें इसकी क्वांटिटी मिल रही है, बहुत ही अच्छा लेदर करता है। तो इसे आप इजीली लोकल मार्केट स्टोर से बाय कर सकते हैं। हेयर फॉल के लिए तो बहुत ही अच्छा वाला शैम्पू है। तो आज इसी शैम्पू से मैं जशन को हेयर वॉश करवाऊंगी। जशन के बालों की लेंथ बहुत ही ज़्यादा लंबी है तो मैं दो पाउच यूज़ कर रही हूँ। आप अपने नीड के अकॉर्डिंग इस शैम्पू की क्वांटिटी यूज़ कीजिए। तो गाइज़, आज मैं जशन को Indulekga Shampoo के साथ हेयर वॉश करवाने लगी हूँ। जशन के बालों की लेंथ आप देख सकते हैं। अगर आप जशन की वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें, तो आपको बहुत अच्छी अच्छी जशन की वीडियो देखने को मिलेंगी हेयर से रिलेटेड। तो सबसे पहले मैं उसकी ब्रेड को ओपन कर रही हूँ। जशन एक, हम एक सिख फैमिली को बिलोंग करते हैं। जशन एक सिख बॉय है, इसीलिए उसके बाल इतने ज़्यादा लंबे हैं। पूरा वीक उसके बाल कवर रहते हैं, जूड़ा करके रखता है, पटका वेयर करके रखता है। तो ये सब चीज़ें मुझे इसलिए बतानी पड़ती है क्योंकि जो जशन की वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं शायद उन्हें नहीं पता होता। तो सबसे पहले उसकी ब्रेड ओपन करने के बाद उसके बालों को मैं वेट कर रही हूँ। अच्छी तरह से उसके बालों में मैं पानी डाल रही हूँ। उसके बालों की लेंथ बहुत ज़्यादा लंबी है, इसीलिए मैं दो पाउच का यूज़ कर रही हूँ। तो गाइस, जशन के बाल मैंने अच्छी तरह से वेट कर लिए हैं। आप चाहे ना शैम्पू को पानी में मिक्स करके भी यूज़ कर सकते हैं, बट ये बिल्कुल आयुर्वेदिक शैम्पू है, बहुत अच्छा वाला शैम्पू है, कोई भी केमिकल इसमें ऐड नहीं है। तो मैं डायरेक्ट उसके बालों में ये वाला शैम्पू यूज़ कर रही हूँ। दो पाउच मैंने इसके यूज़ किए और इतना अच्छा लेदर किया, इतनी अच्छी इसकी झाग हुई है।
वैसे मैं जशन को आयुर शैम्पू का यूज़ करती हूँ, जैसे कि आपने पहले देखा हुआ है, बट मुझे लगा कि कुछ अलग भी करना चाहिए तो मैं ट्राई करके देखती हूँ। ये वाला शैम्पू मैंने काफ़ी बार यूज़ किया हुआ है, इसकी वीडियो भी मैंने अपने चैनल पर अपलोड की हुई है। मैं खुद ये वाला शैम्पू यूज़ करती हूँ, इसका ऑयल भी बहुत ज़्यादा अच्छा है। अगर आपको हेयर फॉल की प्रॉब्लम है ना तो आप इस शैम्पू का रेगुलर यूज़ कीजिए, आपको बहुत अच्छे वाले रिज़ल्ट देखने को मिलेंगे। तो देखिए गाइस, दो पाउच मैंने इसके यूज़ किए हैं और कितना अच्छा ये लेदर किया है। जशन के बालों की लेंथ तो इतनी ज़्यादा लंबी है, अगर आपके बाल छोटे हैं तो आप इसका एक पाउच भी यूज़ कर सकते हैं। एक महीना इस शैम्पू का रेगुलर यूज़ करके देखिए, इसका ऑयल साथ में यूज़ कीजिए, आपको इतने अच्छे वाले रिज़ल्ट देखने को मिलेंगे। हेयर फॉल की प्रॉब्लम आपकी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। अच्छी तरह से आपको मसाज करनी है, स्कैल्प पर मसाज करनी है, लेंथ पर मसाज करनी है। तो देखिए इसके बाद मैंने अच्छी तरह से जशन के बालों में पानी डाला है ताकि जितना भी शैम्पू है वो सारा निकल जाए। इसके बाद मैंने कोई भी कंडीशनर का यूज़ नहीं किया है, क्योंकि जशन को मैं वैसे भी कंडीशनर का यूज़ नहीं करती हूँ। नेचुरली उसके बालों को इसके बाद मैं एयर एयर ड्राई होने दूँगी, सूखने दूँगी। उसके बाद मुझे उसके बालों पर अच्छी तरह से ऑयलिंग करनी है, ब्रेड बनानी है और जूड़ा करना है। यही उसकी पूरी फुल रूटीन है। अच्छी तरह से पानी डाल के डाल रही हूँ ताकि जितना भी शैम्पू है वो सारा निकल जाए बालों में से। एक महीना रेगुलर आप इसका यूज़ कीजिए, आपको बहुत ही इसके अच्छे वाले रिज़ल्ट देखने को मिलेंगे। हेयर फॉल की प्रॉब्लम आपकी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि यह शैम्पू हमारे बालों पर एज अ मेडिसिन वर्क करता है। तो देखिए सारा शैम्पू अच्छी तरह से निकल चुका है। इसके बाद मैं जशन के बन बना दूँगी। जशन की वीडियो को आप सब बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, मुझे बहुत अच्छे अच्छे कमेंट भी आते हैं कि हमें जशन के बाल बहुत ज़्यादा सुंदर लगते हैं, तो थैंक यू गाइज़ इसके लिए। तो देखिए लास्ट में मैंने इस तरह से उसके बन बना दिया है। तो देखिए गाइस, जशन को मैंने हेयर वॉश करवा दिया है। अब मैं उसके टावल ड्राइंग कर रही हूँ, बहुत कम मैं उसके टावल ड्राइंग करती हूँ। इसके बाद दो से तीन घंटे में अच्छी तरह से उसके बालों को सूखने दूँगी। उसके बाद मैं ऑयलिंग करूँगी, उसके जूड़ा करूँगी। तो गाइस जशन के वेट बाल आपको कैसे लगे मुझे ज़रूर बताना। तो चलिए गाइस, अब मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में मिलूँगी, तब तक के लिए थैंक यू, Bye.